हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लाए हैं class 10 physics के Electricity चैप्टर का थर्टीन वीडियो, और आज हम बात करने वाले हैं numerical based on power and इसके एप्लीकेशंस पर। तो जनरली हमारे पास फॉर्मूले होते हैं पावर का, P equal to W upon T पढ़ा है, हाँ, work done per unit time और एनर्जी डिसिपेटेड या energy consume per unit time, ठीक है। तो ये सारा मैंने आपको पावर जब पढ़ाया था तो आपको सब बताया था। अब देखो P equal to V into I, यहाँ से आप W के फॉर्मूले रखेंगे, V I T, फिर I square R T, तो यहाँ से हम P के फॉर्मूले और ड्राइव कर सकते हैं, P equal to V into I, P equal to I square R T और P equal to V square upon R, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपने पढ़ी हुई है पावर वाले वीडियो में। अब देखो लास्ट में हम आज ये भी समझेंगे कि अगर हमने दो बल्ब जिनकी पावर हमने ये ऐसे लिखी हुई है हंड्रेड वॉट टू ट्वेंटी वोल्ट और फिफ्टी वॉट टू ट्वेंटी वोल्ट, मतलब दो बल्ब हैं जिनकी पावर हमने हंड्रेड वॉट और टू फिफ्टी वॉट ली हुई है, और इनको अगर मैं सीरीज में कनेक्ट कर दूं या पैरेलल में कनेक्ट कर दूं तो विच विल ग्लो मोर, ठीक है, कौन सा ज्यादा वाला, कौन सा ज्यादा अच्छे से ग्लो करेगा, इसको भी हम आज समझेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं with the very first question. इसको मैं अभी रफ कर रहा हूं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर वन। फर्स्ट क्वेश्चन है an electric iron, an electric iron has a rating of, has a rating of, has a rating of 750 watt, 750 watt, ठीक है, और क्या लिखा हुआ है 220 वोल्ट, 220 वोल्ट पर इसकी पावर कितनी है 750 वॉट, ठीक है। और Calculate क्या करना है, चलो देखते हैं। Calculate क्या Calculate करना है, दो चीजें Calculate करनी है हमें। करंट Calculate करना है, current passing through it, current passing through it, current passing through it, ठीक है, कितना करंट पास हो रहा है, और बी में हमें Calculate करना है its resistance when in use, its resistance, its resistance, its resistance, ठीक है, its resistance when in use, ठीक है, समझ में आ गया। हमें ये दो क्वेश्चन, हमें दो बातें यहाँ पे Calculate करनी है। देखो कैसे करेंगे सॉल्यूशन। देखो तो देखो यहाँ पर हमें क्या क्या गिवन है, हमें यहाँ पर पावर गिवन है, तो P इक्वल टू क्या गिवन है हमें हंड्रेड, सॉरी सेवन फिफ्टी, हाँ सेवन फिफ्टी, P equal to 750 watt और हमें क्या गिवन है, इसका V पता है, पोटेंशियल डिफरेंस 220 वोल्ट, ठीक है, ये चीज़ हमें पता है। और यहाँ से हमें पहले तो करंट कैलकुलेट करना है, जब यहाँ पे हम इसे अप्लाई 220 वोल्ट में इसे हम, अ, इसे यूज करेंगे तो कितना करंट फ्लो करेगा। तो देखो यहाँ से हमें कौन सा फॉर्मूला समझ में आ रहा है, P और V given है और I calculate करना, तो आपको समझ में आ रहा होगा ये फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं, P equal to V into I, ठीक है। तो यहाँ से हमें सिंपली I calculate हो जाएगा, तो यहाँ से हम लिखेंगे P equal to V into I, I equal to क्या हो जाएगा, P upon V, ठीक है। तो P कितना है 750 डिवाइड बाय 220, तो यहाँ से कट जाएगा और जो आपको ये कैलकुलेट करने के बाद जो आंसर मिलेगा वो 3.4 एम्पियर मिलेगा, ठीक है। चेक कर लेना, यहाँ से आप इसको सॉल्व करोगे 3.4 एम्पियर मिलेगा, ठीक है। ये आपका आंसर है। तुम्हारा फर्स्ट वाला आंसर तो यहीं पर हो गया, ठीक है। अब देखो बी वाला कैसे करेंगे, it's resistance when in use. अब देखो resistance की वैल्यू हम कहाँ कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो resistance आपने ओम्स फॉर्मूला, ओम्स लॉ लगा दो, V equal to I into R, ठीक है, V equal to I into R होता है। हमें अगर करंट पता है, इसका पोटेंशियल डिफरेंस पता है, तो हम क्या यहाँ से resistance निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो R equal to क्या हो जाएगा, V, V कितना है 220, ठीक है, और I कितना है, I तो अभी हमने कैलकुलेट किया 3.4, तो इसे आप सॉल्व करोगे तो आपका जो आंसर आएगा वो 64.7 ओम इतना आ जाएगा। तो ये जनरली हमारे दो आंसर हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम सिंपली इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। समझ में आ गया, ठीक है, इजी क्वेश्चन था। चलो देखते हैं second question, question number two, question number 2, an electric geyser, an electric geyser, an electric geyser rated 1500, 1500 watt, 220 volt, sorry 250 volt, 250 volt, ठीक है, is connected, is connected, is connected to a, to a 250 volt, 250 volt, ठीक है। An electric geyser rated 1500 watt 250 volt, ठीक है, और इसे कनेक्ट भी किसमें किया गया, 250 वोल्ट पे ही किया गया, 250 वोल्ट लाइन, ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इसका। और देखो क्या बोला गया है, अ, लाइन mains, लाइन mains से कनेक्ट किया गया, ठीक है। कैलकुलेट, हमें क्या कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट, अब यहाँ पर भी तो हमें तीन चीजें कैलकुलेट करनी है, देखते हैं क्या क्या चीजें कैलकुलेट करनी है। पहले तो करंट कितना होगा, करंट कितना फ्लो होगा ये बताना है। बी में हमें बताना है एनर्जी कंज्यूम्ड, ठीक है, एनर्जी कंज्यूम कितनी होगी in 50 hours, energy consumed, in 50 hours, ठीक है, 50 आवर्स, 50 आवर्स में कि-, कितनी एनर्जी कंज्यूम होगी। और सी पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसके तीन पार्ट हैं और तीनों पार्ट अगर आपने समझ लिए तो ये आप, आपको बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में हेल्प मिलेगी। So cost of, cost of energy consumed, cost of energy consumed, cost of energy consumed if each unit, if each unit cost, कितना कॉस्ट कर रहा है, रुपीज सिक्स। अगर सिक्स रुपी ईच यूनिट का लग रहा है तो उसे कितना कॉस्ट पे करना होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन अच्छा है, देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन तो समझ में आ गया होगा आपको कि क्या करना है। पहले क्वेश्चन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, करंट फाइंड करना जैसा अभी फाइंड किया था वैसे ही कर लेंगे। इसका ये पावर है फिफ्टी, टू फिफ्टी वोल्ट पर, और टू फिफ्टी वोल्ट पर ही कनेक्ट किया गया तो पावर तो वही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम फिर से यही फॉर्मूला लगा देंगे, P equal to V into I. तो यहाँ से हमें मिलेगा P इक्वल टू, ये हम कौन सा सॉल्व कर रहे हैं, ए पार्ट, तो P equal to V into I, और यहाँ से हमें कैलकुलेट करना है करंट, तो I इक्वल टू क्या हो जाएगा, P अपॉन V, सॉरी हाँ ठीक है। तो I इक्वल टू यहाँ से देखो पावर कितनी है इसकी 1500 और वोल्टेज कितना है 250, तो यहाँ से सॉल्व होगा तो ये आ जाएगा आपका 6, हाँ 6 एम्पियर, ठीक है। तो इक्वल टू 6 एम्पियर आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है, 6 एम्पियर, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो second B part, B part अच्छा है, energy consumed by it in 50 hours. तो हम यहाँ पर लिखेंगे एनर्जी कंज्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, एनर्जी कंज्यूम्ड, एनर्जी कंज्यूम्ड, अ, क्या लिख ले हम, इन यूनिट, इन यूनिट। तो अगर आपको ये यूनिट वाला कॉन्सेप्ट नहीं आता है तो आप इसके, अ, इसके पहले की पहली वीडियो देखिए, ठीक है, क-, आप वहां पर इसको पहले समझ के आइए कि यूनिट कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, उसके बाद आप ये क्वेश्चन आराम से समझ पाएंगे। देखो एनर्जी कंज्यूम्ड इन यूनिट का क्या मतलब होगा, हम कि-, देखते हैं कि कितना वॉट है, ठीक है, कितना वॉट है और उसको कितने घंटे तक हम यूज कर रहे हैं। So watt into R divide by 1000, ठीक है, यही बताया था मैंने आपको यूनिट कैलकुलेट करने का तरीका। तो वॉट का मतलब होगा यहाँ पर वॉट कितना है 1500 और आवर्स, तो आर मेरा कितना हो जाएगा यहाँ पर, कितने आवर यूज कर रहे हैं इसे 50 आवर्स, हाँ 50 आवर्स, और डिवाइड बाय 1000, तो यहाँ पे 1000, ठीक है, तो 1000 तीन जीरो कट जाएंगे, सो फिफ्टीन फाइव से सेवेंटी फाइव यूनिट, ठीक है, तो 75 यूनिट इसका एनर्जी कंज्यूम्ड होगा, या 75 किलो वाट आवर, इसे हम ऐसे भी बोल सकते हैं, किलो वाट आवर को हम यूनिट बोलते हैं। तो ये सारी बातें मैंने बताई हुई हैं। तो 75 यूनिट यहाँ से कैलकुलेट हुआ। तो जैसे घरों में भी ऐसे ही बिल आता है, ठीक है, आप देखते हो कि इतने यूनिट आया, 250, अ, यूनिट आया, 200 यूनिट आया, तो यहाँ से 75 यूनिट आया। तो अगर मुझे कैलकुलेट करना हो इसका कितना, कितना कॉस्ट आया, तो कॉस्ट के लिए क्या करेंगे, देखो सी पार्ट, ठीक है, ये हमारा बी पार्ट हो गया। अब हम सी पार्ट देख रहे हैं इसकी कॉस्ट। तो देखो कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे, कॉस्ट है यहाँ पर सिक्स रुपी पर यूनिट, तो इतने यूनिट है तो सेवेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाय सिक्स, एक यूनिट को सिक्स रुपये देना है तो सेवेंटी फाइव को कैसे करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो आप इसे सॉल्व करोगे आपका आंसर आ जाएगा रुपी फोर फिफ्टी, ठीक है, और ये हमारा आंसर है, ठीक है। ठीक है, समझ में आ गया क्वेश्चन? ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं अब। Question number third, an electric bulb is rated, an electric bulb, bulb is rated, is rated 220 volt, 220, 220 volt and 100 watt, ठीक है, 100 वॉट, ठीक है। When it is operated on, when it is operated, when it is operated on 110 volt, ठीक है, एक electric bulb है जो कि रेटेड है 220 वोल्ट एंड, uh, 100 वॉट, मतलब 220 वोल्ट पर ये 100 वॉट एनर्जी ये कंज्यूम करेगा, ठीक है। तो या ऐसे बोल सकते हो 100 joule, uh, joule energy per second consume करेगा, यही तो मतलब होता है, ठीक है। ये 100 लिखा हुआ, ठीक है, 100 वॉट। अब इसे अगर मैं 110, दिस इज 110, 110 वोल्ट पे कनेक्ट कर दूं तो ये कितना एनर्जी कंज्यूम करेगा। When it is operated on ten, one thousand, uh, 110 volt, calculate, calculate, calculate the power consumption, calculate the, calculate the power consumption, power consumption, ठीक है, ये हमें कैलकुलेट करना। देखो उसका सॉल्यूशन, पहले तुम ये देखो कि अगर मान लो कोई electric bulb है, सपोज ये हमारा electric bulb है, ठीक है, ये हमारा कोई electric bulb है, ठीक है, ये ऐसे ग्लो कर रहा है, इसको मैंने कनेक्ट किया हुआ है 250, अ, कितना लिखा, 220 वोल्ट, ठीक है, 220 वोल्ट से मैंने इसको पहले कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है, यहाँ से मैंने 220 वोल्ट पे इसको कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है, ये 220 वोल्ट पर है। तो ये अभी कितना वॉट कंज्यूम कर रहा है, 100 वॉट। तो अगर मैं इसको अब, अ, इसको कम वोल्टेज पर कनेक्ट कर दूं, ठीक है, इसी सेम बल्ब को, सेम बल्ब को अगर मैं 110 वोल्ट पर कनेक्ट कर दूं तो ये इस, अब इसकी जो पावर होगी क्या वो उतनी ही रहेगी, क्या वो अभी भी उतनी ही अच्छे से ग्लो करेगा? नहीं। अगर इसका वोल्टेज कम होगा, जैसे घरों में कभी वोल्टेज कम आता है तो आपका जो बल्ब या जो भी एलईडी है वो कम ग्लो करती है, तो इसका मतलब वो पावर कम कंज्यूम कर रही, मतलब इसकी पावर भी कम हो जाएगी। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे इसको? लेकिन बल्ब तो आपका सेम है ना, यहां से यहां जाने में आपका बल्ब सेम है, तो जो resistance यहां पर मिलेगा वही resistance यहां पर मिलेगा, तो हम resistance को सेम मान के हम नया पावर कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो देखो क्या होगा, इसको मैं हटा देता हूँ, देखो तो यहाँ पर अगर हम Calculate करें, देखो पहले तो हम ये चेक करते हैं कौन सा फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पर कर, हमें क्या क्या गिवन है, P गिवन है पहले तो, अ, 100 वॉट, ठीक है, ये फर्स्ट केस हम ले रहे हैं, और वोल्टेज गिवन है हमें, वोल्टेज कितना गिवन है, V इक्वल टू गिवन है 220 वोल्ट, ठीक है, ये गिवन है। और हमें यहाँ पर resistance नहीं पता, तो यहाँ से अगर resistance फाइंड करना हो तो कैसे फाइंड करेंगे, तो R इक्वल टू हो जाएगा, हमें P और V में कौन सा फॉर्मूला और, और R में कौन सा फॉर्मूला मिल रहा है, तो हमें शायद ये वाला फॉर्मूला मिल रहा है, P भी है, V है और R भी है। तो P इक्वल टू हो जाएगा V स्क्वायर अपॉन R, तो R इक्वल टू हो जाएगा V स्क्वायर अपॉन P, बोलो ठीक है, यही तो होगा। तो यहाँ से अगर हम Calculate करें V स्क्वायर, तो मतलब 220 वोल्ट का, 220 का square divide by P is 100, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो 220 मल्टीप्लाई बाय 220 डिवाइड बाय 100, ठीक है, तो दो ज़ीरो कट जाएंगे और यहाँ पर आपका आंसर, चलो मैं ऐसे लिख लेता हूँ, 20 मल्टीप्लाई बाय 22, ठीक है, ऐसे लिख लेते हैं, मुझे तो ऐसे भी यूज़ करना है इसको, ठीक है। अब देखो नया वोल्टेज, जो आपका नया वोल्टेज है वो कितना है, V डैश इसको मान लिया है, वो है 110, वो कितना है, वो है आपका 110 वोल्ट। और resistance तो यही रहेगा आपका 20 मल्टीप्लाई बाय 22 मल्टीप्लाई बाय 22, यही होगा। समझ में आ रहा है? हम्म। अब देखो यहाँ से मुझे अगर Calculate करना हो इसका नया पावर, तो P इक्वल टू क्या हो जाएगा, V स्क्वायर अपॉन R, यही तो होगा, क्योंकि resistance तो आपका वही यूज हो जाएगा, बल्ब तो सेम है, क्योंकि वोल्टेज चेंज हुआ इसलिए पावर कम, अ, पावर इसका कुछ डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अभी पावर, अ, जो वोल्टेज पहले ज्यादा था तो ज्यादा पावर कंज्यूम कर रहा था, अब वोल्टेज इसका कम हो गया मतलब अब कम पावर कंज्यूम करेगा, ठीक है, कम पावर का हो जाएगा। तो V स्क्वायर मतलब 110 मल्टीप्लाई बाय 110 डिवाइड बाय 22 मल्टीप्लाई बाय 22, तो यहाँ से कैलकुलेशन थोड़ी ईजी हो जाएगी, 11 मल्टीप्लाई बाय 11 कर लो, 22 मल्टीप्लाई बाय 22 कर लो और यहाँ पर 100 कर लो, ठीक है। तो यहाँ से सॉल्व होके आ जाएगा यहाँ पे 2, यहाँ पे भी सॉल्व होके 2 आ जाएगा, इससे कट किया तो 50, इससे एक और कट किया तो 25, तो अल्टीमेटली जो आपको आंसर मिला वो कितना आ जाएगा, 25 वॉट, ठीक है। तो ये अब इसकी पावर कितनी आ गई, 25 वॉट। तो पहले ये कंज्यूम कर रहा था 100 वॉट, ठीक है, अभी ये कंज्यूम कर रहा है कितना, 25 वॉट, क्योंकि आपने इसका पोटेंशियल डिफरेंस डिक्रीज कर दिया इसलिए इसकी पावर भी कम हो गई। अब ये कम ग्लो करेगा, कम एनर्जी कंज्यूम करेगा, ठीक है। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, 25 वॉट, ठीक है, समझ में आ गया। Question number 4, question number 4 है how many, this question is also important. Question है how many, how many 10 watt, 10 watt bulbs can be safely connected, safely connected in a parallel circuit, can be safely connected, connected in a parallel, in a parallel circuit, parallel circuit which is drawing, which is drawing, which is drawing, which is drawing 5 ampere current, 5 ampere current, 5 ampere current from 5 ampere current from a 220 volt supply, from a 220 volt supply. पहले तो क्वेश्चन का मतलब समझो। हाउ मेनी 10 वॉट, मतलब आपको जो बल्ब का पावर है, ईच बल्ब का पावर है, हाउ मेनी है मतलब ज्यादा ही होंगे, ठीक है, एक की बात तो नहीं कर रहा। How many 10 watt bulbs can be safely connected in a parallel circuit which is using, uh, which is drawing 5 ampere current from a 220 volt supply, ठीक है, और हमें पैरेलल में कनेक्ट करना है, ये बात भी ध्यान रखनी है। तो इसका कोई देखो यूज मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ उसको क्या मतलब हो रहा है इस क्वेश्चन का। जैसे मान लो सपोज मेरे पास एक सर्किट है, ठीक है, तो इसको मैंने ऐसे कनेक्ट किया हुआ, सपोज मेरे पास यहाँ पे मैंने एक बल्ब लगाया हुआ है, ठीक है, 10 वोल्ट का ऐसे, ठीक है, फिर दूसरा ऐसे ले गया, फिर यहाँ पर मैंने एक ऐसे बल्ब लगाया हुआ है, ठीक है, फिर ऐसे तीसरा यहाँ पर भी एक ऐसे बल्ब लगाया हुआ है, फिर ऐसे करके यहाँ पर भी एक बल्ब लगाया, और सबका जो पावर है वो कितना है, वो कितना है, इस तरीके से एन नंबर ऑफ बल्ब्स यहाँ पे मैंने लगाए हुए हैं, खूब सारे ऐसे बल्ब लगाए हुए हैं, ठीक है, सबको मैंने, और कितना है वोल्ट पे सप्लाई है इसकी 220, तो 220 वोल्ट की सप्लाई पर मैंने सबको ऐसे कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है, इस तरीके से सीरीज में कनेक्ट है, ठीक है, तो करंट ऐसे जाएगा तो यहाँ पर डिवाइड हो जाएगा, कुछ यहाँ डिवाइड हो जाएगा, कुछ यहाँ, तो यहाँ पर टोटल जो करंट मिलना चाहिए वो कितना है, 5 एम्पियर ही है टोटल करंट, क्योंकि यहाँ से भी कुछ करंट आएगा, यहाँ से भी कुछ करंट आएगा, तो सबका ऐसे ज्वाइन होके यहाँ पर आ जाएगा। तो इसमें से, और आपको पता है कि जब हम पैरेलल में कॉम्बिनेशन करते हैं तो हर रेजिस्टेंस के पास अपना करंट जाता है, और अब <clears throat> वो करंट की वैल्यू डिपेंड करती है उस रेजिस्टेंस पर, ठीक है, जो ज्यादा रेजिस्टेंस होगा वहां करंट, कम करंट फ्लो करेगा, और जो कम रेजिस्टेंस वाला होगा वहां ज्यादा अमाउंट में करंट फ्लो करेगा, ये पता है आपको, क्योंकि यहाँ पर सबका पावर सेम है, मतलब यहाँ पे सेम अमाउंट में करंट जाएगा। बोलो, अगर यहाँ पे सबका पावर सेम है तो यहाँ पे सेम अमाउंट में करंट जाएगा, मतलब जो करंट यहाँ जाएगा वही करंट यहाँ जाएगा, वही करंट यहाँ जाएगा, वही करंट यहाँ, और सबकी वैल्यू को जोड़ के मेरे पास कितना आना चाहिए, 5 एम्पियर। मैंने कहा मान लो अगर ऐसे मैंने 5 बल्ब लगाए और एक से अगर एक एक एम्पियर की जा रही तो ऐसे कितने बल्ब लगा सकते हो आप, 5 बल्ब। अगर मान लो एक से 0.5 एम्पियर जा रही हो तो ऐसे आप कितने बल्ब लगा सकते हो, तो आप ऐसे ही बोल दोगे 5 एम्पियर करना है मुझे तो 10 बल्ब। लेकिन ऐसे मुझे पहले तो कैलकुलेट करो कि कितना एक से कितना करंट जा रहा है, एक से कितना करंट जा रहा है, पहले तो ये कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन का मतलब क्या है।
तो अब देखो पहले हम कैलकुलेट करेंगे कि एक से कितना करंट जा रहा है, और वही सेम हो जाएगा क्योंकि पावर सबकी सेम है। तो हम यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं कि यहाँ पर हम क्या क्या गिवन है पहले ये लिख लेते हैं। तो जो पावर है वो है टेन वॉट ईच बल्ब का, ठीक है, लिख लो यहाँ पे ईच बल्ब, ईच बल्ब का मुझे पावर गिवन है, ईच बल्ब का पावर मुझे गिवन है, और वोल्टेज भी गिवन है, यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस भी गिवन है 220 वोल्ट, ठीक है, समझ में आ गई बात। और करंट मुझे पता नहीं है करंट कितना जाएगा ईच बल्ब से, ठीक है, ईच तो टोटल तो मुझे पता ही है, टोटल करंट यहाँ लिख लेते हैं आई मैक्सिमम, जो आई मैक्सिमम की वैल्यू है वो 5 एम्पियर वो पता है। मान लेते हैं ईच बल्ब जो से जो करंट जा रहा है वो कितना है, आई है, ठीक है, यहाँ से हम आई मान लेते हैं आई, ठीक है, और आई मैक्सिमम की वैल्यू 5 एम्पियर है, और ईच बल्ब से कितना जा रहा है, आई जा रहा है। तो हम यहाँ से P equal to V into I लगा सकते हैं, और यहाँ से आई अगर कैलकुलेट करोगे तो P अपॉन V आ जाएगा, और P की वैल्यू कितनी है, P की वैल्यू है 10, और अपॉन में वोल्टेज कितना है आपका, वोल्टेज आपका, अ, 220, क्योंकि वोल्टेज तो सबके लिए सेम होगा, पैरेलल में क्या होता है, वोल्टेज जो होता है सबके लिए सेम होता है, ठीक है, और पावर भी यहाँ पर सबका सेम है, तो ईच से कितना करंट जाएगा आप कैलकुलेट कर सकते हो, तो उसको कैलकुलेट करोगे तो one upon twenty two ampere आएगा, one upon two ampere, one upon twenty two ampere, ये अमाउंट ऑफ करंट है जो कि ईच बल्ब से फ्लो करेगा, ठीक है। अब हमें कैलकुलेट करना है, हमें जो वैल्यू रखनी है वो 5 एम्पियर रखनी है, तो मान लेते हैं एन नंबर ऑफ, सो मान लेते हैं N number of bulbs connect किए हैं, और जिनको मैंने वन अपॉन ट्वेंटी टू, अ, एक से जा रहा है तो एन नंबर ऑफ बल्ब्स लगे हैं, तो यहाँ पर टोटल अमाउंट में जो करंट है वो कितना हो रहा है, 5 एम्पियर हो रहा है, या 5 लिख लेते हैं हम, चलो कितना हो जाएगा 5 एम्पियर, ठीक है, समझ में आ गई बात, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लो चाहो तो let N numbers, N numbers of bulbs are connected, bulbs are connected. Question का मतलब समझ में आ रहा है कि ऐसे बहुत सारे ऐसे पैरेलल में बल्ब लगे हुए, कुछ इससे जा रहा होगा, कुछ इससे जा रहा होगा, कुछ इससे, लेकिन सबका जो सम आना चाहिए वो कितना आना चाहिए, 5 एम्पियर। तो एक से कितना जा रहा है, उसी से जितना एक से जा रहा होगा उतना सबसे जा रहा होगा। तो अगर एक से वन अपॉइंट ट्वेंटी टू जा रहा है, देखो ये तो कैलकुलेट कर लिया हमने P equal to I equal to P upon V से, तो एक से इतना जा रहा है तो बाकी सबसे भी इतना ही जा रहा होगा। तो सबका अगर आप मैं कैलकुलेट करूं, सबका सम करूं तो कितना आना चाहिए, 5 आना चाहिए, 5 एम्पियर आना चाहिए। तो यहाँ से देखो एन मान लेते हैं एन नंबर ऑफ बल्ब्स हमने कनेक्ट किए हुए हैं, तो यहाँ से एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, 5 मल्टीप्लाई बाय 22, और इसको आप सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा एन इक्वल टू 110, ठीक है। तो मतलब आप 110 बल्ब्स को कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो कितना आ जाएगा आपका आंसर हो जाएगा number of bulbs, number of bulbs जो कि सेफली कनेक्टेड हो सकते हैं 5 एम्पियर करंट के लिए, मैक्सिमम 5 एम्पियर करंट के लिए कितना हो जाएगा 110। ये आपका आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Question number 5, two lamps are rated, two lamps are rated, two lamps are rated, कितना रेट है इनका, अ, 100 watt at 220 volt, at 220 volt, ठीक है। And the other, and the other, other कितना है, and other, uh, 60 watt, 60 watt at 220, ठीक है, 220 volt are connected in parallel, are connected in parallel, are connected in parallel, ठीक है, to electric mains, to electric mains, electric mains supply, ठीक है, electric mains supply, electric mains supply. अब क्वेश्चन क्या है, what current is drawn from the line supply, what current is drawn, is drawn, what current is drawn from the line supply, from the line supply, from the line supply voltage is, line supply voltage is कितना है, 220 वोल्ट, ठीक है, ये हमें बताना है। देखो टू लैम्प्स आर क्रिएटेड, जिनका आपको पता है इनकी जो वैल्यू है वो 100 वा-, वॉट है 220 पर, और दूसरे की है 60 वॉट एट 220, ठीक है, समझ में आ गई बात। Are connected in parallel to electric mains supply, what current is drawn from the, from the line supply voltage, मतलब टोटल करंट कितना ड्रॉ हो रहा है ये हमें कैलकुलेट करना है। देखो इसका थोड़ा सा डायग्राम के थ्रू समझ लो। इसका डायग्राम कुछ ऐसा है, जैसे मान लो मैंने एक ये ऐसे है, यहाँ पर एक बल्ब लगाया हुआ है, ठीक है, ऐसे, और इसी के पैरेलल मैंने दूसरा बल्ब लगाया है ऐसे कुछ, ठीक है, और इनको मैंने कनेक्ट किया हुआ है एक बैटरी से ऐसे। तो देखो जब यहाँ से करंट फ्लो करेगा तो ये करंट कुछ यहाँ बटेगा, कुछ यहाँ बटेगा, और यहाँ पे मान लेते हैं ये 100 वॉट वाला है और ये है कितना 60 वॉट वाला, बोलो, ठीक है। तो कुछ करंट यहाँ पर जाएगा, मान लेते हैं यहाँ पर I one जाएगा, यहाँ पर आई टू जाएगा, और टोटल यहाँ पर मान लेते हैं I current गया था तो यहाँ पर फिर से आई निकल के आएगा। तो जो आई होगा वो I one plus I two के इक्वल होगा। हम्म, पता है आपको ये पैरेलल की कंडीशन होती है। तो यहाँ से अगर हम यहाँ पर कितना करंट गया, यहाँ पर कितना करंट गया, ये कैलकुलेट कर लिया। देखो दो तरीके हैं, यहाँ पर आप पूरा आपको वोल्टेज तो पता ही है 220 वोल्ट, ठीक है, देखो दे रखा है 220 वोल्ट, तो 220 वोल्ट तो पता ही है। तो यहाँ पे करंट निकालने के दो फॉर्मूले होते हैं। तो आप यहाँ से अगर ऐसे, अ, आप ओम्स लॉ लगाना चाहते हो तो अगर आप I equal to V upon R लगा दो, तो अगर V अपॉन आर लगाओगे तो आपको resistance पता होना चाहिए, तो आप यहाँ पे पहले resistance की वैल्यू Calculate करो। Resistance की वैल्यू कहाँ से Calculate करोगे, यहाँ से, ठीक है। पावर पता है वी स्क्वायर अपॉन आर से, तो यहाँ से resistance पहले इसका Calculate करो, फिर इसका Calculate करो, फिर दोनों का पैरेलल वाली कंडीशन लगाओ, इक्विवेलेंट resistance लगाओगे, निकालोगे, फिर इक्विवेलेंट resistance यहाँ पर रखोगे, फिर आई Calculate करोगे। या तो एक ये मेथड है, या दूसरा मेथड है कि आप I one और I two separately calculate कर लो। इस वाले फॉर्मूले से आपको क्या पता है, आपको यहाँ पे पावर पता है और आपको वोल्टेज पता है, तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज कर लो, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा, मान लेते हैं हम I one की बात करते हैं, ठीक है, तो हम I one की बात करते हैं तो I one equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पर P one upon we, ठीक है। तो वोल्टेज शायद दोनों का सेम है, हाँ दोनों का वोल्टेज सेम है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम यहाँ पे I one निकाल लेते हैं, तो I one equal to क्या हो जाएगा, पी वन, पी वन कितना है हंड्रेड, तो हंड्रेड अपॉन में वी टू ट्वेंटी, ठीक है, ये आ जाएगा आपका। और दूसरा आई टू Calculate करोगे तो कितना आ जाएगा सिक्सटी, सिक्सटी तो है, हाँ सिक्सटी है, ठीक है, सिक्सटी डिवाइड बाय टू ट्वेंटी, ठीक है, ये आ जाएगा। और I equal to क्या हो जाएगा, I one plus I two, बोलो यही तो होगा, ये आपका I one है, ये आई टू है, तो यहाँ पर Calculate करोगे तो I one कितना आ जाएगा हंड्रेड अपॉन टू ट्वेंटी, ठीक है, सॉल्व नहीं किया ताकि यहाँ पर सॉल्व हो जाए, आसानी से हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आ जाएगा आपका sixty upon two twenty, two twenty, ठीक है। तो यहाँ पर इसको सॉल्व करोगे तो आ जाएगा one sixty upon two twenty, ठीक है। तो इसको सॉल्व करोगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आपका आएगा कुछ, अ, zero point seven three ampere, zero point seven three ampere. समझ में आ गया, सिंपल था। ये वाला आपने यहाँ से I one निकाला, ठीक है, पावर और वोल्टेज का यूज करके, क्योंकि वोल्टेज देखो पा-, अब वैसे भी यहाँ पर, अ, पैरेलल में है तो वोल्टेज तो आपका सेम ही रहना है, हम्म? तो यहाँ पर देखो वोल्टेज को मैंने सेम रखा, I one calculate किया, इस तरीके से यहाँ पे आई टू Calculate करा। चाहो तो यहाँ पे थोड़ा सा पी टू अपॉन ऐसे लिख लेना, इसको ऐसे लिख लेना, P two upon P two upon V, ठीक है। उसके बाद देखो सिक्सटी अपॉन टू ट्वेंटी, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे क्या किया, इन दोनों को I one plus I two कर दिया यहाँ से, और इनको ऐड करके यहाँ पे टोटल करंट निकाल लिया। समझ में आ गया, तो ये हमारा आंसर होगा। ओके, ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number six, which uses more energy. Question क्या है, which uses, which uses more energy, more energy, ये भी बोल सकते हैं which consumes more energy, more energy क्या चीज है, आपको कंपेयर करना है 250 वॉट टीवी सेट, ठीक है, TV set in one hour, in one hour, मतलब एक टीवी सेट जिसका पावर कितना है 250 वॉट, दिस इज जीरो, 250 वॉट, ठीक है, और उसको कितनी घंटे ऑपरेट किया गया, वन आवर। और सेकंड क्या है, and Twelve hundred, twelve hundred watt toaster, एक टोस्टर है 1200 वॉट का इन 10 मिनट, ठीक है, इन 10 मिनट। हम मान लेते हैं दोनों का वोल्टेज जो है वो सेम है, ठीक है, दोनों सेम वोल्टेज पे काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हमें ये कैलकुलेट करना है विच यूजेस मोर एनर्जी, क्योंकि एक चीज ध्यान रखना, जो आपको पावर होता है ना वो पावर फिक्स नहीं होता है, वो किसी गिवन वोल्टेज पर फिक्स होता है। जैसे हम लोग जो, जैसे अगर आप कोई बल्ब लेकर आते हो जिस पे 100 वॉट लिखा हुआ है, तो ये 100 वॉट कब है, कब 100 वॉट होता है, जब हमारे घर में कितनी सप्लाई आती है, 220 वोल्ट की आती है, तो 220 वोल्ट पर ही इतना मिलेगा। अभी एक क्वेश्चन भी किया था कि अगर आपने वोल्टेज कम कर दिया तो आपका पावर भी कम हो जाएगा। तो ये पावर का मतलब होता है गिवन वोल्टेज पर कितना पावर कंज्यूम कर रहा है। अब देखो यहाँ पे हम निकाल लेते हैं, मान लेते हैं इसका सॉल्यूशन। देखो हमें ये कैलकुलेट करना है कि कौन ज्यादा एनर्जी कंज्यूम करेगा। तो देखो फॉर टीवी, पहले लिख लेते हैं टीवी के लिए, फॉर टीवी, फॉर टीवी के लिए जो आपका पावर है, पावर कंज्यूम, ठीक है, power consume, power consume, power consume कितना हो जाएगा, ई वन मान लेते हैं इसको, ठीक है, ई वन, तो इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो पावर कंज्यूम कैसे निकालते हैं हम यूनिट में, तो यूनिट का फॉर्मूला होता है वॉट इंटू आर, ठीक है, watt into R divide by 1000, ठीक है। तो यूनिट में निकालना हो यूनिट में निकाल लो, नहीं तो आप ऐसे वॉट आवर में भी निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखो यहाँ पर कितना आ जाएगा, चलो वॉट आवर में निकाल लेते हैं, हमें यूनिट तो कैलकुलेट करना नहीं है इसका, ऐसा तो बोला नहीं गया कि यूनिट, हमें तो कंपैरिजन करना है, तो क्यों हम अपना काम बढ़ाएं, हम वॉट आवर निकालते हैं सर, ठीक है। तो पावर कंज्यूम वॉट आवर देखते हैं वॉट आवर कितना है, हम्म, तो यहाँ पर आ जाएगा 250, और कितने आवर तक यूज किया गया, 1 आवर तक, तो इसका तो पावर आ जाएगा 250 वॉट आवर। वॉट आवर यहाँ पे ध्यान रखना यूनिट को मैंने वॉट आवर माना हुआ है, यूनिट नहीं लिख सकते आप, क्योंकि यूनिट लिखोगे तो 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा, इसलिए हमने वॉट आवर लिखा है, ठीक है। तो ई वन कितना आ गया, वॉट आवर, अ, 250 वॉट आवर। अब देखो फॉर, फॉर लिखेंगे टोस्टर, फॉर टोस्टर, देखो टोस्टर के लिए क्या करना पड़ेगा, फिर से हम मान लेते हैं इसको, हम पावर कंज्यूम को ई टू मान लेते हैं, power consumed, power consumed E two मान लिया हमने इसको, ठीक है। इक्वल टू क्या आ जाएगा, यहाँ पे कितने वॉट का है, 1200 वॉट का है, ठीक है। अब यहाँ पर टाइम देखो, टाइम को मुझे आर में लेना होता है, ठीक है, वॉट आवर, किलो वॉट आवर हमेशा ऐसे आर में ही लेते हैं, तो मिनट में दे रखा है ना, देखो हाँ 10 मिनट, तो 10 मिनट को मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा आर में, तो 10 डिवाइड बाय क्या हो जाएगा 60, यही तो हो जाएगा, ये आर में हो गया कन्वर्ट, ठीक है। अब यहाँ पर देखो सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पर 0 0 कैंसिल हो गया, इससे ये कैंसिल करोगे तो आपका आ जाएगा 200, ठीक है। तो यहाँ पर कैलकुलेशन के बाद मुझे पता चला 200 वॉट आवर का कंजम्पशन हो रहा है, एक घंटे में इतने वॉट कंज्यूम हो रहा है, यहाँ पर एक घंटे में 250, तो कौन ज्यादा कंज्यूम कर रहा है, आपका टीवी सेट ज्यादा कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। तो E one is greater than E two, ठीक है।
आपको देखने में लगेगा तो ये, ये तो ज़्यादा पावर का है, लेकिन ये 10 मिनट तक यूज हुआ और ये कम का था लेकिन ये ज़्यादा देर तक यूज हुआ। इस वजह से यहाँ पर जो पावर आई है, जो आपका पावर कंज्यूम आया है, पावर नहीं पावर कंज्यूम, वो ज़्यादा आया है, ठीक है। तो E one is greater than E two और यही आपका आंसर है, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 7। An electric bulb, an electric bulb is marked, bulb is marked 250 watt, 250 watt, 220 volt, ठीक है, ऐसे वो ये मार्क्ड है, एक electric bulb है जो कि ऐसे मार्क्ड 250 वोल्ट, आ, सॉरी 250 वॉट एट 220 वोल्ट। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया, how many joules, how many joules of energy, how many joules of energy, how many joules of energy is consumed by it, is consumed by it, by the bulb, ठीक है, by the bulb, by the bulb in 1 hour, in 1 hour, ठीक है। How long will it take, simple question है ये, how long will it take, how long will it take, take, will it take for the bulb, for the bulb to consume, to consume 1 kilowatt hour, to consume 1 kilowatt hour, 1 kilowatt hour, ठीक है, 1 किलोवाट आवर, ठीक है, 1 किलोवाट आवर। कितना टाइम लगेगा उसे 1 किलोवाट आवर कंज्यूम करने में अगर वो इस, इस रेटिंग से काम कर रहा है। और कितने, पहले से मैं दो क्वेश्चन बताने हैं, how many joules of energy is consumed by it in 1 hour, और कितना टाइम लगेगा, कितने आवर लगेंगे उसे किलोवाट आवर में पहुँचने में। देखो सॉल्यूशन, तो पहले तो हम एनर्जी कंज्यूम निकालते हैं। तो यहाँ पे एनर्जी कंज्यूम का मतलब होगा, अगर देखो यहाँ पे इसकी पावर गिवन है 250 वॉट, तो इसको क्या हम ऐसे लिख सकते हैं 250 जूल पर सेकेंड, बोलो लिख सकते हैं। मतलब एक सेकेंड में, एक सेकेंड में ये कितनी एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, 250 जूल की एनर्जी कंज्यूम कर रहा है। बोलो ऐसे समझ में आ गया। P इक्वल टू कितना है 250 वॉट, तो इसका मतलब क्या है कि ये हर पर जूल, आ, 220 वोल्ट सप्लाई पर, कंडीशन क्या है 220 वोल्ट सप्लाई पर, 220 वोल्ट सप्लाई पर पर सेकंड में इतने जूल की एनर्जी कंज्यूम कर रहा है। तो 1 सेकंड में कितना, आ, मतलब वही चीज लिखी है मैंने, 1 सेकंड में 220 वोल्ट, आ, 250 वोल्ट, 250 जूल एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, तो 1 आवर में, वन आवर में कितनी एनर्जी कंज्यूम करेगा वो हमें बताना है। ये तो बोला गया, देखो how many joules of energy is consumed by the bulb in one hour. One hour में कितना कंज्यूम करेगा ये हमें बताना है। तो वन आवर में होते कितने सेकंड है, एक सेकंड में इतना, तो वन आवर में कितने सेकंड होते हैं, थर्टी सिक्स हंड्रेड। देखो पता है ना, वन आवर इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिक्सटी मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी, ठीक है, equal to thirty six hundred seconds, यही तो होता है, ठीक है। अब देखो तो थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स में ये कितनी एनर्जी कंज्यूम करेगा, टू फिफ्टी से मल्टीप्लाई हो जाएगा, two fifty multiply by thirty six, ठीक है, थर्टी सिक्स हंड्रेड। तो यहाँ पर हम थोड़ा सॉल्व करेंगे, ट्वेंटी फाइव और इसको तो आ जाएगा आपका नाइन, सॉल्व कर लेना one two three four five, ठीक है, और जूल, ठीक है। तो इस तरीके से हमने सॉल्व किया इसको, ठीक है। यहाँ पे आप चाहो तो इसको हंड्रेड पूरा टर्म बना लो, फोर से डिवाइड करोगे नाइन आ जाएगा, फिर मल्टीप्लाई करोगे तो इस तरीके से आपका कितना आ जाएगा, नाइन और five times zero, one tens hundred thousand ten thousand lakh, one tens hundred thousand ten thousand lakh, so nine lakh joule, ठीक है। तो नाइन लाख जूल की एनर्जी, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं nine into ten to the power five joule, इतनी एनर्जी, इतने जूल एनर्जी कंज्यूम करेगा ये एक घंटे में या थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड में, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये हमारा फर्स्ट आंसर था, ये तो समझ में आ गया। अब एक बात समझो, अगर ये एक घंटे में, एक घंटे में वन आवर में ये टू फिफ्टी वॉट, मतलब टू फिफ्टी वॉट आवर की एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, तो हमें वन किलो वाट आवर तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा? वैसे समझ में आ रहा है, एक घंटे में टू फिफ्टी वॉट आवर, तो दो घंटे में टू फाइव हंड्रेड, इस तरीके से तीन घंटे में सेवन फिफ्टी, तीन, चार घंटे में कितना हो जाएगा वन थाउजेंड वॉट आवर, ठीक है, या वन थाउजेंड वॉट आवर को ही तुम क्या बोलते हैं, किलो वाट आवर। तो हम यहाँ पे ऐसे समझ लो, यहाँ पे हम ऐसे ही कर लेते हैं, देखो तो मान लेते हैं एन टाइम में करेगा तो एन टाइम में इतना करेगा, तो एन टाइम डिवाइड बाय, या एन मान लेते हैं टी मान लो, चलो एन के प्लेस पर टी मान लो, तो मान लेते हैं टी टाइम लगेगा, और किसा इसे कितना बनाना है, इसे बनाना है वन थाउजेंड वॉट आवर, ठीक है, वन किलो वाट को हम वन थाउजेंड आवर बोल रहे हैं, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, टू फिफ्टी वॉट आवर, ठीक है, इक्वल लगा लो यहाँ पर, थोड़ा सा इधर लिख दिया, ठीक है, वन थाउजेंड वॉट, यहाँ पहले लिख लो वन किलो वाट आवर, लो चलो मैं लिख लेता हूँ वन किलो वाट आवर, ठीक है, वन किलो वाट आवर को हम वन थाउजेंड वॉट आवर भी लिख सकते हैं, one thousand watt hour, one thousand watt hour, ठीक है, समझ में आ गया, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में पूछा गया वन किलो वाट तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा, तो हमने वन किलो वाट लिखा, उसको वन थाउजेंड वॉट आवर में कर दिया, क्योंकि ये हमें वॉट आवर में गिवन था इस वजह से। तो यहाँ से देखो टी अगर कैलकुलेट करें, मैं यहाँ पे कर दे रहा हूँ, यहाँ पे कर रहा हूँ, ठीक है, देखो ध्यान से, तो T multiply by two fifty watt hour divide by one thousand watt hour, तो इसको यहाँ पर ले जाएंगे तो टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, 1000 डिवाइड बाय 250, तो ऐसे ही कैलकुलेट कर लेते हैं 4, तो यहाँ पर टी इक्वल टू कितना आ रहा है 4 आवर्स, ठीक है। तो ये कैलकुलेट करने का तरीका था, नहीं तो अगर आप कैलकुलेट करना चाहो तो ऐसे ही कर सकते थे, वर्बली कर सकते थे इसको तो, ठीक है, समझ में आ गया। तो आपका एक आंसर आया nine into ten to the power five joule और सेकंड आंसर आया टी इक्वल टू 4 आवर्स, ठीक है, समझ में आ गया। अब एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 8। Two identical resistors, two identical resistors, each resistance, each resistance, each resistance 10 ohm, ठीक है, each resistance 10 ohm are connected, are connected, कैसे किया कनेक्ट? ए है हमारा सीरीज, इन सीरीज, ठीक है, और बी में हमने कनेक्ट किया in parallel, ठीक है, दो तरीके से कनेक्ट किया। जो आइडेंटिकल का मतलब होता है सेम रेजिस्टर्स, ठीक है, सेम रेजिस्टर्स है जिनका रेजिस्टेंस का वैल्यू कितना है 10 ओम, और उनको कनेक्ट किया पहले सीरीज में और फिर पैरेलल में, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या बोल रहा है, टू अ बैटरी, ठीक है, to a battery, to a battery of 6 volt, ठीक है, 6 volt, calculate the ratio of power, calculate the ratio of, ratio of power consumed, power consumed, calculate the ratio of power consumed in combination of resistors, in combination of resistors, in combination of resistors, in combination of resistors in two cases, in two cases. पहले तो क्वेश्चन का मतलब समझ लेते हैं कि क्या क्वेश्चन बोला गया, ठीक है, and this is one of the important question also. So two identical resistance, तो मान लेते हैं, देखो सॉल्यूशन भी देखते जाओ साथ साथ, तो टू आइडेंटिकल रेजिस्टेंस है, रजिस्टर्स है, तो मान लेते हैं आर वन, ठीक है, और आइडेंटिकल है मतलब सेम है, तो R one equal to R two, और इनकी वैल्यू भी पता है कितनी है, 10 ओम हो जाएगा, ठीक है। आर कनेक्टेड इन सीरीज, अब हमें पहले इन्हें सीरीज में कनेक्ट करेंगे फिर पैरेलल में कनेक्ट करेंगे, तो सीरीज में इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा, पैरेलल में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा। उसके बाद वहां पर अगर हम सीरीज की बात करें तो वहां पर पावर कंजम्पशन कुछ अलग आएगा, वहां पर, अ, पैरेलल में पावर कंजम्पशन कुछ अलग आएगा। उसके बाद उनके पावर कंजम्पशन को हमें क्या निकालना है, रेशियो में निकालना है, ठीक। देखो तो सीरीज की बात करते हैं, इन सीरीज, in series. तो अगर हम सीरीज की बात करें तो इक्विवेलेंट resistance कैसे Calculate करते हो, तो आर एस इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर एस मतलब, अ, इक्विवेलेंट resistance इन सीरीज, तो R one plus R two equal to क्या हो जाएगा, ten plus ten equal to twenty ohm. बोलो ठीक है, ये आ जाएगा आपका इक्विवेलेंट resistance. अब अगर हमें पावर Calculate करनी हो पी एस, तो पी एस कैसे Calculate करोगे, तो मुझे यहाँ पे देखो बैटरी का वोल्टेज पता है सिक्स वोल्ट, ठीक है, तो क्या हम ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं, we square upon R, power पता है और हमें, अ, सॉरी resistance पता है ना, तो हम resistance पता है वोल्टेज पता है, तो हम यहाँ से पावर Calculate कर सकते हैं, ये this formula can we use. तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर अपॉन आर, ठीक है, तो वी स्क्वायर मतलब सिक्स का स्क्वायर अपॉन आर की वैल्यू कितनी है यहाँ पर ट्वेंटी ओम आई, ठीक है, तो ट्वेंटी ओम ऐसे लिख लिया। तो सॉल्व नहीं कर रहे हैं हम लोग, ऐसे लिख लेते हैं अभी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ये इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लो। अब देखो इन पैरेलल, जब हम पैरेलल में कनेक्ट करेंगे तो पहले तो resistance की वैल्यू कुछ अलग आएगी, तो पहले हम resistance की वैल्यू निकालते हैं, तो आर पी, ठीक है, आर पी मतलब, अ, इक्विवेलेंट resistance in parallel, तो आर पी कितना हो जाएगा, इसको थोड़ा सा वन अपॉन आर पी लिखेंगे ना, वन अपॉन आर पी, तो ये हो जाएगा one upon ten plus one upon ten, direct लिख रहा हूँ, one upon R one plus one upon R two करेंगे, दोनों की वैल्यू कितनी है one upon ten, one upon ten हो जाएगी, इक्वल टू यहाँ पे आ जाएगा टू अपॉन टेन, मतलब यहाँ से कट के आ जाएगा वन अपॉन फाइव। तो ओवरऑल जो हम आर पी निकालेंगे वो आर पी आ जाएगा, आर पी इक्वल टू कितना आ जाएगा फाइव ओम, मतलब इक्विवेलेंट resistance कितना आया in case of parallel combination कितना आया फाइव ओम। अब अगर हम यहाँ से P S, uh, sorry, P P calculate करें, पी पी मतलब power consumed, uh, when it is, when these resistance are connected in parallel, तो यहाँ पर आ जाएगा पीपी कितना आ जाएगा मेरा, यहाँ पर आ जाएगा फिर से वी स्क्वायर अपॉन आर लगा लो, क्योंकि वोल्टेज तो सेम है दोनों केस में, सेम बैटरीज कनेक्ट किया गया, तो वी स्क्वायर अपॉन आर किया तो यहाँ पर कितना आ जाएगा V square upon R, V square upon R, तो वी स्क्वायर आर मतलब सिक्स स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा यहाँ पर फाइव, ठीक है, फाइव आ गया। देखो यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे एक चीज लिख लो, यहाँ पे आर एस और यहाँ पे आर पी, ठीक है, ये ध्यान रखना, समझ में आ गया। तो इसको हम इक्वेशन सेकंड मान लेते हैं। तो ये पावर कंज्यूम हो रहा है जब ये सीरीज में कनेक्ट है, ये पावर कंज्यूम हो रहा है जब ये पैरेलल में कॉम्बिने, अ, जब ये पावर पैरेलल में कंबाइन किए गए। अब देखो हमें यहाँ पे निकालना है पी एस रेशियो, ठीक है, या ऐसे मान लो, चलो ऐसे P S upon P P, तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्स का, सिक्स की पावर टू का, अ, व्हाट ट्वेंटी बड़ा सा अपॉन डिवाइड बाय सिक्स का अ, सिक्स स्क्वायर अपॉन में फाइव, ठीक है। तो देखो इससे तो ये पूरा कैंसिल हो जाएगा और फाइव से ये कैंसिल होकर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका, अ, फोर आ जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा ऐसे यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, तो P S divide by P P equal to आ जाएगा one ratio one upon four, देखो ठीक है, समझ में आ गया, ये फोर यहाँ आ जाएगा और ये ऊपर, तो ये वन हो जाएगा, वन मान लो उसको। तो P S upon P P कितना आ गया, वन अपॉन फोर। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं P S ratio P P equal to one ratio four. ये हमारा फाइनली आंसर होगा, ये हमारा फाइनली आंसर होगा। ठीक है, समझ में आ गया ये क्वेश्चन। ठीक है, तो लास्ट क्वेश्चन एक देख लेते हैं आज का। सो लास्ट क्वेश्चन क्या पूछा था, लास्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, लास्ट क्वेश्चन वही जो हमने, अ, शुरुआत की थी वीडियो में, मैंने आपको क्वेश्चन दिया था कि दो बल्ब हैं जो कि रेटेड हैं, ठीक है, टू बल्ब्स, क्वेश्चन में लिख दे रहा हूँ, टू बल्ब्स आर रेटेड, ठीक है, क्या लिखा था, अ, शायद हंड्रेड वॉट लिखा था, hundred watt at two twenty volt, and एक दूसरा बल्ब था जिसपे लिखा हुआ है फिफ्टी वॉट, ठीक है, फिफ्टी वॉट और क्या लिखा था टू ट्वेंटी वोल्ट, ठीक है, ऐसे लिखा था, ये इनकी रेटिंग है। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये था कि which will glow more, which will glow more, which will glow more. तो पहला केस था जब ये सीरीज में कनेक्ट हो, इन सीरीज, ठीक है, और, अ, बी पार्ट हम मान लेते हैं in parallel, मतलब पहले हम इन बल्ब्स को कनेक्ट कर रहे हैं पैरेलल में और ये सेम वोल्टेज सेम है, ठीक है, आपका सेम वोल्टेज है, ये हमने मान लिया है कि इसी वोल्टेज पर हम इनको यूज कर रहे हैं। तो कौन ज्यादा ग्लो करेगा अच्छे से, अगर हम इनको सीरीज में कनेक्ट करें, इनको पैरेलल में कनेक्ट करें। तो पहला केस हम ले लेते हैं यहाँ पर सीरीज में, ठीक है, इन सीरीज, इन सीरीज। अच्छा एक बात ध्यान रखना, चाहे हम इन्हें सीरीज में कनेक्ट करें या पैरेलल में कनेक्ट करें, इनका जो अपना resistance होगा वो तो सेम रहेगा, ठीक है, करंट और बाकी चीज़ों की वैल्यू चेंज होगी, वोल्टेज चेंज होगा, ठीक है, सीरीज में वोल्टेज आपको पता है पोटेंशियल ड्रॉप हो जाता है, तो वहां से वो सारी चीज़ें चेंज होंगी, बट इनका जो resistance होगा वो चेंज नहीं होगा। तो हम इनको जो, इनको जो कंपेयर करेंगे इनके resistance के अकॉर्डिंग करेंगे। और मैं बता दूं आपको कि जो पा-, जितना ज़्यादा कोई बल्ब पावर कंज्यूम करेगा, कोई बल्ब जितना ज़्यादा पावर कंज्यूम करेगा उतना ज़्यादा वो ब्राइट ग्लो करेगा, उतना ज़्यादा क्या करेगा वो ब्राइट ग्लो करेगा। ये बात ध्यान रखनी है आपको, जितना ज़्यादा पावर कंज्यूम करेगा उतना ज़्यादा वो ब्राइट ग्लो करेगा। अभी ये क्वेश्चन भी किया था जहां पर एक बल्ब था 220 वोल्ट पर, ठीक है, अ, 220 वोल्ट पर वो, अ, हंड्रेड what का, हंड्रेड what का एनर्जी कंज्यूम कर रहा था। उसके बाद जब उसको 110 पे दिया तो उसका जो एनर्जी कंज्यूम है वो 25 हो गया, 25 वॉट हो गया। तो वैसे ही जितना ज़्यादा पावर कंज्यूम करेगा उतना ज़्यादा कोई बल्ब ग्लो करेगा, इतनी बात समझनी है। अब देखो यहाँ पर, तो पहले हम एक काम करते हैं, हम लोग इनकी resistance की वैल्यू Calculate कर लेते हैं। तो हम मान लेते हैं जो पहला वाला फर्स्ट बल्ब है, तो यहीं पे हम Calculate कर लेते हैं। जो तो पहला वाला जो resistance, अ, जो बल्ब है, ठीक है, इसको हम मान लेते हैं, अ, कैसे मान लें उसको, हम कुछ मान लेते हैं, चलो हम मान लेते हैं डब्ल्यू वन, ठीक है, डब्ल्यू वन। तो डब्ल्यू वन हमने माना, तो यहाँ से अगर हम उसकी, अ, resistance की वैल्यू या आर वन मान लो, चलो ठीक है, आर वन, तो आर वन अगर हम कैलकुलेट करें पहले वाले बल्ब का हंड्रेड वाले का, तो कितना आ जाएगा, कौन सा फॉर्मूला हम लगा दें, ये वाला लगा दें, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा वी स्क्वायर अपॉन पी, ठीक है। तो पी वन मान लो, तो वी तो सेम रहेगा दोनों के लिए क्योंकि दोनों के लिए टू ट्वेंटी वोल्ट है, ठीक है। तो टू ट्वेंटी वोल्ट है यहाँ पर, तो यहाँ पर आ जाएगा टू ट्वेंटी वोल्ट का स्क्वायर डिवाइड बाय हंड्रेड, ठीक है। और आर टू अगर हम इस तरीके से देखें तो कितना आ जाएगा, two twenty square divide by कितना आ जाएगा, फिफ्टी, ठीक है। ये सेकंड वाले का resistance है, ये फर्स्ट वाले का resistance है। तो आपको यहाँ से क्या बात समझ में आ रही है, ये डिवाइड में हंड्रेड है, मतलब इसकी वैल्यू कम होगी, इसकी वैल्यू ज्यादा, मतलब R two is greater than R one, बोलो इसकी वैल्यू ज्यादा आएगी, है ना, ये क्योंकि यहाँ पे डिवाइड में ऊपर तो सेम है दोनों, ये कम है तो ये ज्यादा होगा, डिनोमिनेटर कम है तो ज्यादा होगा, तो R two is greater than R one, ये बात तो समझ में आ रही है। अब यहाँ पर देखो तो ये कौन है, सेकेंड बल्ब, are to कौन है, सेकेंड बल्ब, सेकेंड बल्ब, और ये कौन है, फर्स्ट बल्ब, ठीक है। अब देखो समझो बात को, जब हम सीरीज में कंबाइन करेंगे तो सीरीज में एक चीज कॉमन होती है, वो क्या होती है, सीरीज में जो करंट होता है, जो करंट होता है आपका वो सेम रहता है, ठीक है। तो अब हम एक काम करते हैं, यहाँ पे कोई ऐसा पावर का हम ऐसा फॉर्मूला देखते हैं जहाँ पर करंट और resistance मिले, तो हमारा ये फॉर्मूला है, देखो करंट यहाँ पर है लेकिन यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस की बात हो रही है, तो यहाँ पर हम बात करेंगे ये वाले फॉर्मूले की, P equal to I square upon R. देखो P, क्योंकि पावर से ही तो हम कैलकुलेट करेंगे कौन ज्यादा ब्राइट करेगा कौन ज्यादा कम ब्राइट करेगा, तो पा-, पावर इक्वल टू हो जाएगा आई स्क्वायर अपॉन आर। जानबूझ के यहाँ पर हमने ये फॉर्मूला यूज किया है क्योंकि हमें पता है करंट तो सेम रहने वाला है इन केस ऑफ सीरीज, तो यहाँ पर P जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू R, मतलब जिसका जितना ज्यादा resistance उसकी उतनी ज्यादा पावर, मतलब उतनी ज्यादा वो, है ना, उतना ज्यादा वो अच्छे से ग्लो करेगा। तो यहाँ पर बताओ पहले वाले रेजिस्ट, इसका ज्यादा resistance है किसका, तो दूसरे वाले का resistance ज्यादा है, मतलब सेकंड वाला बल्ब, सेकंड वाला बल्ब, सेकंड वाला बल्ब मतलब क्या है, सेकंड बल्ब जो कि है ट्वेंटी फाइव वॉट का। देखो ये बात समझ में आ गई, ट्वेंटी फाइव इसका जो resistance वो ज्यादा है, देखो यही तो हमने निकाला, जिसका resistance ज्यादा होगा तो पावर भी ज्यादा कंज्यूम करेगा, और पावर ज्यादा कंज्यूम करेगा तो ब्राइट ग्लो करेगा, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव वॉट बल्ब, ठीक है, will glow, will glow more. समझ में आ गई बात, कैसे हो गया ये। अब देखो जब हम पैरेलल की बात करते हैं, इन पैरेलल, इन पैरेलल, अब देखो पैरेलल में क्या होगा, पैरेलल में आपको पता है कि आपका पोटेंशियल डिफरेंस, जो आपका पोटेंशियल डिफरेंस है वो सेम रहता है, पोटेंशियल डिफरेंस वो सेम रहता है, पोटेंशियल डिफरेंस ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, सेम होता है, मतलब V जो होता है आपका कांस्टेंट होता है। यहाँ पर करंट था सेम, यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस मतलब V सेम है, ठीक है। तो अब यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे जहाँ पे V भी आ जाए और R आ जाए, तो ये लास्ट वाला फॉर्मूला, ठीक है, जानबूझ के फॉर्मूला यूज करेंगे हम ताकि V हमारा V से कोई कंपैरिजन नहीं रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा P equal to V square upon R, ठीक है, मतलब जो P यहाँ पे डिपेंड कर रहा होगा वो सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस से डिपेंड कर रहा होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, in case of parallel combination आपका रेजिस्टेंस जितना ज्यादा होगा, रेजिस्टेंस अगर ज्यादा होगा तो आपका पावर कम हो जाएगा, देखो क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शन का रिलेशन है। तो यहाँ पर अगर मुझे पा-, ज्यादा पावर चाहिए तो यहाँ पर रेजिस्टेंस की वैल्यू को क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। तो रेजिस्टेंस कम किसका है, आर वन का। तो इन दिस केस जो आपका फर्स्ट वाला होगा ना, कितना कौन सा है आपका हंड्रेड वॉट, तो हंड्रेड वॉट वाला जो है वो ज्यादा, hundred watt bulb will glow more, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस देखो यहाँ पर मुझे कम मिल रहा है, और यहाँ पे ये तो बोला कि जितना कम रेजिस्टेंस उतनी ज्यादा पावर की वैल्यू, ठीक है, जितना कम रेजिस्टेंस मतलब यहाँ पे ऐसे देख लो, जितना ज्यादा कम रेजिस्टेंस होगा उतनी ज्यादा आपकी पावर की वैल्यू बढ़ेगी, उतनी ज्यादा पावर की वैल्यू बढ़ेगी, और पावर की वैल्यू बढ़ेगी तो आपका ब्राइट ग्लो जो आपका, उम, बल्ब होगा वो ज़्यादा और अच्छे से ग्लो करेगा। तो आई होप को आपको समझ में आ गया होगा। इसको और भी तरीके से कर सकते थे, लेकिन वहां पर कैलकुलेशन करना पड़ता, वहां पे आप उसका पहले वॉट कैलकुलेट करते कि एक्चुअल वॉट कितना कंज्यूम कर रहा है, क्योंकि जब सीरीज में कनेक्ट करते हैं, देखो समझ लो बात को, जब हम सीरीज में कनेक्ट करते हैं तो आपको पता है पोटेंशियल ड्रॉप कम हो जाता है, यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप कुछ और होगा, यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस कुछ और होगा। फिर यहाँ पे आप कैलकुलेट करोगे कि यहाँ पर एक्चुअल में कितना ये वॉट कैलकुलेट, अ, कंज्यूम कर रहा है, ये वाला कितना, तो फिर वहां पर वो थोड़ा कैलकुलेटिव हो जाता है बहुत ज्यादा। यहाँ पर हम सिंपली इसको कंपेयर करके इनके रेजिस्टेंस के अकॉर्डिंग बता सकते हैं, ठीक है। तो आपको, आपको समझ में आ गया होगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, और हमारा यहीं से ये टॉपिक खत्म होता है।